कांग्रेस पार्टी नए लोगों को, नए आइडियाज़ को हर्डल करती है। कांग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो पिछले तीस साल से एक ही आदमी बना रहा है। अगर उस आदमी के आइडिया में दम होता तो कांग्रेस पार्टी बयालीस और बावन पे थोड़ी आती। मैं सुबह शाम वेल्थ क्रिएटर्स को गाली नहीं दे सकता, मेरे में उतनी ताकत नहीं है। मैं सनातन के विरोध के नारे नहीं लगा सकता और मैं भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाने वाले पापियों के साथ एक क्षण भी खड़ा नहीं हो सकता। Modi जी ने राजनीति को एक नया पर्सपेक्टिव दिया है, राजनीति को एक जनसेवा से जोड़ा है। जब चार तारीख को मैंने कांग्रेस पार्टी के प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया, उस दिन से मैं कह रहा हूँ कि मैंने कांग्रेस के हर शीर्ष नेता को जाके बोला कि साहब, सनातन का विरोध देश में हो रहा है, उसको हम अपनी मौन स्वीकृति नहीं दे सकते। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा पे जाने का जो न्योता ठुकराया गया है वो पॉलिटिकल प्लस माइनस हो सकते हैं, पर ये एक तरह का पाप है। और जब से प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाने का कांग्रेस ने निर्णय लिया, उसके बाद से मैंने कांग्रेस की ओर से टीवी पर बैठना और प्रेस वार्ता करना बंद कर दिया। मैंने कांग्रेस के हर शीर्ष नेता को जाके कहा कि साहब, सुबह से शाम वेल्थ क्रिएटर्स को जो आप गाली बोलते हो उसको बंद करना चाहिए। वेल्थ क्रिएटर्स कोई पाप नहीं करते हैं, अपनी मेहनत से, अपने आइडियाज़ से, अपने कैपिटल से पैसा कमाते हैं तो देश को भी फ़ायदा होता है, रोजगार का भी सृजन होता है। सुबह से शाम एक ही चीज़, सनातन का विरोध करो, भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाने के न्योते को अस्वीकार करो। अडानी, अंबानी और कोई भी, इतने सैकड़ों स्टार्टअप है जो यूनिकॉर्न बन चुके हैं, क्या हम उनको गालियां दें? क्या वो देश के लिए अपना काम नहीं कर रहे? सिवाय गाली। और मैं आपको कह रहा हूँ, ये सारी चीज़ें मैंने कांग्रेस के हर शीर्ष नेता को अवगत कराई, पर उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। चार महीने तक मैं हर शीर्ष नेता के पास ये इश्यूज लेके जाता रहा और मैंने ये भी कहा कि हर प्रतिवर्ष में बजट पर अपनी प्रेस वार्ता करता हूँ। सारी चीज़ें मैंने अपनी चिट्ठी में भी देश के सामने रखी। और चौथा एक और मैं उस चिट्ठी में भी उस चीज़ का विवरण है कि कांग्रेस पार्टी नए लोगों को, नए आइडियाज़ को हर्डल करती है। मैंने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करी जब उनके बयालीस सांसद थे, पर मैंने सोचा देश की सबसे पुरानी पार्टी में नए लोगों की, नए आइडियाज़ की, एस्पिरेशनल इंडियाज़ को, इंडिया के लोग के महत्वाकांक्षा को समझने की ताकत होगी। तो मैं आपको उदाहरण देता हूँ, कांग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो पिछले तीस साल से एक ही आदमी बना रहा है। अगर उस आदमी के आइडिया में दम होता तो कांग्रेस पार्टी बयालीस और बावन पे थोड़ी आती। कांग्रेस पार्टी, जब मैं कॉलेज में पढ़ता था, जब भी वही आदमी कांग्रेस पार्टी का प्रवक्ता के रूप में टीवी पर डिफेंड करता था, आज भी वो कम्युनिकेशन का प्रभारी बना हुआ, वो पीए है।
भूतपूर्व केंद्रीय मंत्रियों के पीए आज कांग्रेस चला रहे हैं, जिन्होंने कभी क्लास के मॉनिटर का चुनाव नहीं लड़ा है। क्लास के मॉनिटर का चुनाव कैसे लड़ते हैं उन पीएस को नहीं पता है। जो टिकट दे रहे हैं कांग्रेस पार्टी की ओर से लोकसभा के, उनको अगर आप पूछो कि उत्तर प्रदेश और बिहार के अलग राज्य है तो कंफ्यूज हो जाएंगे वो। अगर आप उनको बोलो कि जालोर सिरोही कहाँ है तो वो कहेंगे कि शायद मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में होगा। ये उनका ज्ञान है, ये कांग्रेस पार्टी चला रहे हैं। तो कांग्रेस पार्टी का ग्राउंड कनेक्ट टूट चुका है। कार्यकर्ताओं के जो जो इश्यूज हैं कांग्रेस पार्टी नहीं समझ पा रही है, मतदाताओं के जो इश्यूज है कांग्रेस पार्टी नहीं समझ पा रही है। और तीन कारण तो मैंने बताया, मैं सुबह शाम वेल्थ क्रिएटर्स को गाली नहीं दे सकता, मेरे में उतनी ताकत नहीं है, मैं सनातन के विरोध के नारे नहीं लगा सकता, और मैं भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाने वाले पापियों के साथ एक क्षण भी खड़ा नहीं हो सकता।
जयराम रमेश ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी पे आरोप लगाया है कि वो मुस्लिम लीग के साथ जुड़ गए परानी पर।
यही तो है, यही तो इन्हीं लोगों के बारे में तो मैं बोल रहा हूं जो मॉनिटर का चुनाव नहीं लड़ा इस व्यक्ति ने जिसका आपने नाम लिया। मॉनिटर का पिछले चार पांच बार से राज्यसभा में, उनको कांग्रेस पार्टी से इस व्यक्ति को कोई मतलब नहीं है। इनको अपनी राज्यसभा की सीट सुरक्षित करनी है। और अखबारों में दो तीन प्रेस के जो जर्नलिस्ट है उनको फोन कर कुरा के अपने छपवाना है, बाकी इनका आइडियोलॉजिकली कोई कमिटमेंट नहीं है। ना इनको पता है कि ज़मीनी महत्वाकांक्षा क्या है, लोग क्या चाहते हैं, लोग क्या सुनना चाहते हैं। कल मैनिफेस्टो दूसरे एक दूसरा आदमी है, ये एक तो मैंने बताया, दूसरा आदमी जो मैनिफेस्टो जिसने बनाया, अगर उसके आइडिया में दम होता तो बयालीस पे आती क्या? वही न्यूनतम एन वाई ए वाई स्कीम। अरे भाई, एक ही स्कीम को बार बार नए पैकेज में पैक करने से देश के लोग उसको नहीं खरीद सकते हैं। ये कांग्रेस पार्टी को समझना पड़ेगा। आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि देश किस तरफ जा रहा है, वही आप उसी पुराने ढर्रे पे चल रहे हो। अब देश का मिजाज, देश का मूड, देश की महत्वाकांक्षाएं, यंग इंडिया की महत्वाकांक्षाएं, हमारी मातृशक्ति की महत्वाकांक्षाएं, सोच कांग्रेस पार्टी को समझ नहीं आ रही है। वो सोच रहे हैं कि हम जिस तरह पिछले 40 साल से जो जिस तरह की राजनीति करते थे वैसे कर सकते हैं, पर नो, Modi जी ने राजनीति को एक नया पर्सपेक्टिव दिया है, राजनीति को एक जन सेवा से जोड़ा है, लोगों की जो एस्पिरेशंस हैं उसको समझकर उसको पूरा करने का काम किया है। जब कांग्रेस पार्टी प्रधानमंत्री Modi जी के दो सैंतालीस के विकसित भारत का संकल्प का विरोध करती है, तो ये कांग्रेस पार्टी का मानसिक दिवालियापन है, मेंटल इंसॉल्वेंसी। और कांग्रेस पार्टी वैसे ही दो तीन लोग जिनका नाम मैंने आपको बताया, एक ने मॉनिटर का चुनाव नहीं लड़ा, दूसरा तीस साल से एक ही आइडिया को लेके बैठा है, तीसरा आदमी जो टिकट बांट रहा है उसको उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ की अगर एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी एक साथ बता दे तो मैं आपको चुनौती देता हूँ। तो ये इस तरह के लोग जब पार्टी चला रहे हैं तो पार्टी का मैं आपको कह रहा हूँ, जिस दिन चुनाव के, लोकसभा चुनाव के नतीजे आएंगे, मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस का अस्तित्व बचेगा।